सभी भाइयों को सुरेंद्र सनसनीवाल की तरफ से नमस्कार। सभी भाइयों का स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल Sansaniwal Dairy Farm पे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक की, एक मेन पॉइंट पे हम बात करेंगे जिसमें मैं कहूँगा एक बहुत सारे हमारे जो किसान भाई हैं, पशुपालक भाई हैं, वो रोज़ रोज़ हमें फ़ोन आते हैं और इस लॉकडाउन के दौरान बहुत सारे भाई अपनी नौकरी गंवा चुके हैं जो बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनियों में, छोटी कंपनियों में काम धंधा करते थे। तो बहुत बड़े, मैं कहूँगा बड़ी बड़ी कंपनीज के जो एमडी हैं उनके भी फ़ोन आते हैं कि हम अपनी नौकरी को छोड़ के और डेयरी लाइन में हम आना चाहते हैं। तो वो डेयरी लाइन में आने से पहले एक बहुत बड़ा ये डाउट होता है कि हम डेयरी फार्म शुरू करें कि ना करें, ये कैसा बिजनेस है। तो आज की टॉपिक में हम बात करेंगे एक कि डेयरी बिजनेस कैसा है, क्या इसमें फ़ायदा है, नुकसान है, और जो भाई शुरू करना चाहते हैं, जो डेयरी फार्म का ये आज की डेट में ये दिमाग में उनके है कि हम ये काम शुरू करें, उनके लिए मैं ये वीडियो लेके आ रहा हूँ। तो सबसे पहले जो भाई डेयरी फार्म शुरू करना चाहते हैं, सबसे मेन पॉइंट ये है कि वो डेयरी के काम में, दूध बेचने के काम में उस टाइम आए जब अगर आपके एरिए में दूध का रेट का कंफर्म करें। जो भाई दूध का रेट अगर नहीं ले पाएंगे तो डेयरी फार्म शुरू करने का कोई फ़ायदा मैं कहूँगा है नहीं, वो आपके लिए एक घाटे का बिजनेस हो जाएगा। तो मैं कहना चाहूँगा अगर आपके आप भैंसों का डेयरी फार्म शुरू करना चाहते हैं तो कम से कम साठ रुपये लीटर, अगर भैंस का दूध साठ रुपये लीटर से आप कम बेच रहे हैं तो मैं नहीं मानता कि वो एक प्रॉफिट का धंधा हो सकता है। और जो भाई क्रॉस ब्रीड की गाय एच एफ या जर्सी वगैरह रखना चाहते हैं तो मैं कहना चाहूँगा उनके लिए भी अगर आप चालीस रुपये लीटर से उनका भी दूध कम देते हैं तो वो भी आपको बेनिफिट मेरे हिसाब से नहीं दे पाएंगी। और रही बात हमारी जो भारतीय नस्ल की गायें हैं, जो हमारी जिनको हम माँ का दर्जा देते हैं, जिनका दूध सबसे अच्छा माना गया है इस हमारे देश में, तो उनके बारे में मैं कहना चाहूँगा जो हमारी भारतीय नस्ल की गायों का गिर है, साहिवाल है, हरियाणा नस्ल है, बहुत सारी नस्लें हैं, हर प्रदेश में अलग-अलग हैं। अगर आप उनका फार्म शुरू करना चाहते हैं तो आप कम से कम मान के चलिए अगर आप नब्बे रुपये लीटर, सौ रुपये लीटर उनका दूध बेच सकते हैं तो आप बेनिफिट, एक औषधीय उनका दूध माना गया है तो उनका दूध का जो रेट है वो अस्सी रुपये लीटर, नब्बे रुपये लीटर, सौ रुपये लीटर आप बेच पाएंगे तो ही आप उसमें बेनिफिट उठा पाएंगे इस लाइन में। तो जो भाई रोज़ डेली की डेली अभी लगभग एवरेज 20 फ़ोन 25 फ़ोन मेरे पास इस काम के लिए आते हैं कि हम डेयरी फार्म शुरू करें कि ना करें। तो सबसे पहली बात होगी दूध के रेट की। आप ये सोच के काम ना करें कि हम डेयरी फार्म शुरू कर कर रहे हैं और रेट का हम बाद में देखेंगे। बहुत सारे जो डेयरी फार्म फेल हुए हैं, जो घाटे में गए हैं, उसका रीज़न यही है कि उन्होंने काम पशु रखने पहले शुरू कर दिए और दूध के रेट के बारे में नहीं सोचा। तो आप डेयरी फार्म शुरू करने से पहले अपने एरिए में रेट का सर्वे करें, कंफर्म करें किस रेट में दूध बिकता है, किस रेट में कौन से गाय का, भैंस का, जिस जिस एनिमल का दूध आपके एरिए में ज़्यादा बिकता है उसी पशु का डेयरी फार्म शुरू करें, चाहे वो गाय है, चाहे वो क्रॉस ब्रीड की जो गाय हैं वो है, या भैंसे हैं, या जो हमारी भारतीय नस्ल की गौ माता है, चाहे आप उसका फार्म शुरू करना चाहते हैं। तो सबसे पहले देखें अपने एरिए में कौन सी कौन सा दूध की डिमांड ज़्यादा है, वही कीजिए। अगर दूध के रेट आपके एरिए में कम है तो मैं कहूँगा डेयरी फार्म आप ना करें तो ही बेहतर है। दूसरी बात रही, अगर आप कोई भी फार्म करते हैं, अगर उसमें सक्सेसफुल होना है तो आपको उसके लिए ज़रूर ही नस्ल सुधार के ऊपर काम करना होगा। अगर आपको दूध का रेट भी सही मिल रहा है और आप मान के चलिए 20 पशुओं के फार्म से डेयरी फार्म शुरू करते हैं, तो आपको वो फार्म आगे बढ़ाने के लिए अगर आपको हर साल उसमें नए पशु डालने पड़ेंगे, कुछ पशु मैं कहूँगा ख़राब भी हो जाएंगे, कुछ पशु रिपीटर हो जाएंगे, उनको निकालना पड़ेगा। बहुत सारे पशु ऐसे होंगे जो आपको पूरा साल लंबे टाइम दूध नहीं देते, वो निकालने पड़ेंगे। तो आप सिलेक्शन धीरे धीरे होगा डेयरी फार्म पे पशुओं का, और आप ब्रीडिंग पे ज़रूर भी आपको ध्यान देना पड़ेगा। कोई भी डेयरी फार्म अच्छे पशु रख सकता है, लेकिन अगर उनसे अच्छे बच्चे नहीं लेगा तो वो सक्सेसफुल नहीं हो सकता। तो ब्रीडिंग पे ध्यान आपको ज़रूर भी देना पड़ेगा। और बहुत सारे भाई हमारे छोटे जो किसान भाई हैं, जो छोटे पशुपालक हैं, वो इस वो ये सोचते हैं कि हम दूध को शहर में डाल देंगे या दूध के प्रोडक्ट बना लेंगे, दही बना लेंगे, ये रसगुल्ले गुलाब जामुन का धंधा कर लेंगे। बहुत सारे आइटम जो हैं दूध से बनते हैं, तो वो एक बहुत लंबा चौड़ा प्रोसेस हो जाता है। मैं कहना चाहूँगा आप पहले सारा कुछ बहुत बारीकी से सर्वे करके फिर डेयरी फार्म शुरू कीजिए, और बहुत ध्यान से ये काम धंधा करने वाला है। इस लाइन में, इस डेयरी फार्म की लाइन में, डेयरी के सेक्टर में बहुत सारे भाई फेल ज़्यादा हुए हैं, कामयाब कम हुए हैं। उसका रीज़न भी यही है कि बहुत सारे भाई बिना सोचे समझे इस लाइन में आ जाते हैं। तो आप इस चीज़ का ज़रूर भी ध्यान कीजिए। डेयरी फार्म शुरू करने से पहले सबसे मेन बात दूध के रेट की।
और अगर आपको दूध का रेट ठीक मिलता है, डेयरी फार्म आपने शुरू कर दिया है, तो फिर आप उस फार्म को सक्सेसफुल करने के लिए दूध का रेट तो आपको मिल ही रहा है, साथ ही आप ब्रीडिंग पे ज़रूर भी काम कीजिए, अच्छे Semen का चुनाव कीजिए अपने पशुओं के ऊपर और अच्छी नस्ल सुधार करके अपने घर पे कटड़े कटड़ियाँ, बछड़े बछड़ियाँ अच्छे नस्ल के आप तैयार कीजिए, ताकि इन फ्यूचर आपको आपके फार्म से ही आपको अगली जो पीढ़ी है वो तैयार होने लगे, आपको कहीं बाहर से परचेज ना करनी पड़े।
वीडियो के एंड में आप हमें ज़रूर बताना आप कहाँ से हैं और आपके एरिए में दूध का रेट क्या चल रहा है। तो जो भाई हमारे साथ एंड तक बने रहे, हमारी ये बात जो सुन पा रहे हैं वो भाई हमें ज़रूर बताएं वो कहाँ से बोल रहे हैं और उनके एरिए में दूध का रेट क्या है।
तो ठीक है भाइयों, हमें ज़रूर आप कमेंट्स में बताना ये वीडियो आपको कैसी लगी। जितने भी भाई एंड तक हमारे साथ बने रहे सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और ये वीडियो बहुत काम आने वाली है सभी भाइयों के जो नया डेयरी फार्म शुरू करना चाहते हैं, तो आप इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें और हमारी ये वीडियो आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन का बटन दबाएं और अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। सभी को मेरी तरफ से नमस्कार।